प्यारे छात्रों, कंपार्टमेंट परीक्षा की तैयारी में बिल्कुल समय नहीं है। अगर आप ये सोचते हो कि एग्ज़ाम का डेट आएगा, एडमिट कार्ड आएगा, पूरा हल्ला होगा, यूपी बोर्ड का जो मेन एग्ज़ाम हुआ है जिसमें आप फेल हुए हो, उस एग्ज़ाम की तरह से ये एग्ज़ाम का शोर शराबा नहीं होगा। ऐसे डेट आएगा, डेट निकल जाएगा, आप रह जाओगे इंटरनेट पर, गूगल पर सर्च मारते ही रह जाओगे, इधर उधर की बात करते रह जाओगे, दोस्तों रिश्तेदारों से समझते रह जाओगे। जो भी बातें बता रहा हूँ एकदम पक्की बात बता रहा हूँ। और कैसे पास होना, कैसे फॉर्म भरना, कितने का फॉर्म है, किस दिन आएगा, एडमिट कार्ड कब जारी होगा, रिजल्ट कब आएगा, पेपर का लेवल कैसा होता है, पेपर कैसा आता है, पेपर किसने दिया है, सारी जानकारी आपको मिलने वाली है। तो ए टू जेड पॉइंट आपको मिलेगा, वीडियो के लास्ट तक बने रहना। दूसरी चीज़, फेल अगर हो गए हो तो चैनल सब्सक्राइब करके रखो, बेल आइकन प्रेस कर देना, घंटी वाली बटन दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन ऑन करना ताकि हर एक सूचना आप तक पहुंचे। मैं अपना फ़ोन नंबर नहीं शेयर कर रहा हूं क्योंकि मेरे पास इतने फ़ोन आ रहे हैं कि फ़ोन रिसीव करते करते गला दुख रहा है, एक फ़ोन कट नहीं रहा, दूसरा फ़ोन आ जा रहा है, इस वजह से फ़ोन नंबर नहीं दे रहा हूँ। जिसको कंपार्टमेंट की तैयारी करना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जा करके कोर्स ज्वाइन करें। जैसे ही कोर्स ज्वाइन करेंगे हम दस पाँच मिनट में मेरी टीम या मैं स्वयं आपको कॉल करेंगे, कॉल करके बताएंगे क्लास कब से कब तक चलेगा। रिकॉर्डेड वीडियो मैं नहीं दूंगा भाई, मैं डायरेक्ट वीडियो कॉल, जिस तरह से व्हाट्सएप पर वीडियो कॉल अपने रिश्तेदारों से आप बात करते हो, ऐसे मैं अगर चार बच्चा ही पाऊंगा चाहे दस बच्चा ही पाऊंगा, वीडियो कॉल पे बात करते हुए पढ़ाऊंगा, कॉपी चेक करूंगा, कॉपी कैसे आपने लिखा था पिछले बार वो भी देखूंगा कि बोर्ड एग्जाम में फेल हुए तो कॉपी कैसे लिखे थे, हेडिंग कैसे डाले थे, सवाल था तो सवाल को हल कैसे किए थे। मैं खुद तुम्हारी कॉपी चेक करके बताऊंगा, हाँ इस वजह से तुम फेल हुए हो। ठीक है, जो पेपर दिए उसी पेपर को एक बार दोबारा मैं आपसे सॉल्व करवाऊंगा। तो टोटली ये सब वीडियो कॉल पे होगी। ठीक है, तो पूरी मेहनत करूंगा, जी जान से आपको अपना बच्चा, अपना भाई, अपने घर का मान के पढ़ाऊंगा। इस वजह से आप अगर सीरियस हैं, इसी साल एग्ज़ाम में पास होना चाहते हैं किसी भी विषय में, हिंदी में, सॉरी हिंदी को छोड़ के मैथ में, फिजिक्स में, केमिस्ट्री में, तो आप फ़ोन नंबर तभी मिल जाएगा जब आप नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए कोर्स को बाई करेंगे। बाकी वीडियो में फ़ोन नंबर है, फ़ोन पे बात नहीं हो पाएगी भाई। मैं पूरी बात बता दे रहा हूँ कैसे क्या करना है, <clears throat> कैसे क्या चीज़ें होने वाली हैं बता दे रहा हूँ। और बाकी कोर्स के लिए डायरेक्ट आप कोर्स में एनरोल होइए और एक एक पॉइंट आपको मैं बताऊंगा, पूरी बात बताऊंगा, कहीं जाना नहीं है। यूट्यूब पर कोई आपको टाइम नहीं देगा, कंपार्टमेंट वालों को कोई टाइम नहीं देगा, ठीक है। मेरे अलावा मैं आपको टाइम दूंगा, मेरे चैनल पे लगे रहो, पूरी कंप्लीट जानकारी मिलेगी। <clears throat> छोड़ के नहीं जाना है, भाग के नहीं जाना है। देखो यहाँ पे स्पष्ट लिखा है, कौन दे सकता है कौन नहीं दे सकता है कंपार्टमेंट परीक्षा 2024।
यूपी बोर्ड कंपार्टमेंट परीक्षा 2024 कौन दे सकता है, कौन नहीं दे सकता है, इसकी जानकारी आपको मिलने वाली है। यहाँ पर एक विषय में फेल है या कोई दो विषय में फेल है या तीन विषय में फेल है, सबके मन में सवाल है ना, सबका जवाब मिलेगा। सभी विषय में फेल है उनका तो जवाब उनको पता, लेकिन मैं भी बताऊंगा इस वीडियो में। कॉपी दोबारा जांच कैसे होगी? मान लो कोई लड़का फेल नहीं है, चालीस परसेंट नंबर आया, हर विषय में चालीस पैंतीस चालीस पैंतीस छत्तीस अड़तीस आया है, नंबर कम आया, संतुष्ट नहीं हो अपने नंबर से, तो क्या करोगे? दोबारा कॉपी जांच कैसे होगी, सब बताऊंगा। केवल हिंदी में फेल होंगे, केवल हिंदी में फेल हैं तो क्या होगा भाई? पूरी की पूरी लिस्ट में पूरी की पूरी रिसर्च के साथ लेकर आया हूँ। कोई ये नहीं कह सकता कि सर मेरे सवाल का जवाब आपने नहीं दिया। आपके फ़ोन आ रहे हैं, फ़ोन में तरह तरह के सवाल मेरे से पूछे जा रहे हैं। सारे सवालों को मैंने लिखा है कॉपी में, कॉपी में लिख करके अपनी टीम से लिखवाया है। लिखवाने में ही मुझे कम से कम दो हज़ार रुपये खर्च आ गए हैं, लेकिन कोई बात नहीं, आपके लिए समय दूंगा, खर्चा करूंगा, पढ़ाऊंगा। देखो, यूपी बोर्ड कंपार्टमेंट परीक्षा कौन दे सकता है, कौन नहीं दे सकता है, उसके मन में क्या है, कंपार्टमेंट का फॉर्म कब आएगा भाई, जानना चाहते हो ना, रुके रहना। फॉर्म की फीस क्या होगी, फॉर्म की फीस क्या होगी, एक बार फीस जमा करेंगे तो सारे विषय का मान लिया जाएगा कि अलग अलग विषय के लिए अलग अलग फीस होगी, सारी बात बताएंगे। एडमिट कार्ड कहाँ मिलेगा? मान लो इस बार एग्जाम देने गए तो स्कूल पे एडमिट कार्ड मिल गया था, लेकिन कंपार्टमेंट एग्जाम के लिए एडमिट कार्ड कहाँ मिलेगा, कैसे मिलेगा, परीक्षा कहाँ होगी भाई, जिस स्कूल में पढ़ते हो वहीं पे होगी क्या, या जहाँ पे एग्जाम दिए थे वहाँ होगी क्या, लखनऊ होगी कि कहाँ पे होगी? पूरी जानकारी के लिए वीडियो के साथ बने रहना। पेपर कैसा आएगा, किस तरह पेपर आया था, कठिन था कि आसान था तो आपने देखा ही है। तो कंपार्टमेंट का पेपर कैसा आएगा, उसका लेवल क्या होगा, सब बात बताऊंगा। सब सवाल आपके फ़ोन से मुझे मिले हैं, पूरी रात मैंने फ़ोन रिसीव किया, अभी दस बजे तक फ़ोन रिसीव किया हूँ। उसके बाद तकलीफ होने लगा फ़ोन पे बात करते करते, इस नाते मैंने फ़ोन नंबर वीडियो में नहीं दिया। कहा कि भैया जो सीरियस होगा, जो पढ़ना चाहेगा वो डिस्क्रिप्शन में जाके कोर्स खरीदेगा, ठीक है। उसके बाद मैं फ़ोन पे भी बात करूंगा, वीडियो कॉल पे रोज़ पढ़ाऊंगा, रोज़ बात होगी, ठीक है। और इतना ही नहीं, सारी बात ए टू पॉइंट बताऊंगा, अभी रुके रहना। आपके द्वारा सवाल है ना, हो सकता है कि कल आप इनमें से कोई सवाल मेरे से पूछो, इनमें से कोई सवाल पूछ सकते हो कल आप मेरे से। इस वजह से आपके सवालों को मैं नोट करके एकदम पेपर का लेवल तो बताऊंगा ही, साथ में परीक्षा केंद्र कितना दूर होगा, पाँच किलोमीटर दूर जाओगे, पचास किलोमीटर दूर जाओगे कि दो सौ किलोमीटर दूर जाओगे, ट्रेन से, बस से, किराए से कैसे जाना होगा, सारी दिक्कत। स्क्रूटनी फॉर्म क्या होता है, स्क्रूटनी फॉर्म क्या होता है? आपके मन में सवाल आएगा, इम्प्रूवमेंट फॉर्म क्यों भरते हैं लोग, इम्प्रूवमेंट फॉर्म कब आएगा? जिनको नहीं पता ये है होता क्या वो भी बताऊंगा। कब आएगा, कौन सा बच्चा भर सकता है, कौन सा नहीं भर सकता, सारी बातें होने वाली हैं। अगले क्लास में एडमिशन कैसे होगा, फेल हो गए एक विषय में, दो विषय में, या नंबर बहुत कम है, तो अगले कक्षा में एडमिशन कैसे होगा, क्या होगा उसका प्रोसेस, क्या कौन सा नियम कानून वहाँ काम करेगा, सारी बातें बताने वाला हूँ। टेंशन मत लेना। एक एक क्वेश्चन जो आपके दिल में है या आपके दोस्त के दिमाग में है, हो सकता है इसमें से सवाल आप मेरे से पूछो, इस वजह से सारे सवाल। कॉपी दोबारा जांच कैसे होती है भाई? एक बार जांच हो गया, नंबर कम आया, कुछ तो फेल हो गए, कुछ का नंबर कम है, तो नंबर कम जिनका आया उनकी कॉपी दोबारा जांच कैसे होगी बताऊंगा, रुके रहना मेरे मित्र। रीचेक कौन करता है? जिस टीचर ने कॉपी आपकी चेक किया था इस बार, जिसने चेक किया जिसकी वजह से आप फेल हुए, क्या रीचेक कराने पर वही टीचर दोबारा चेक करेगा या कोई दूसरा टीचर करेगा? सब बात होगी, रुके रहिए, वीडियो में जाइएगा मत। वही टीचर करेगा या कोई दूसरा? ये तो हो गया। स्कूल वाले सुने ना सुने तो कहाँ जाना होगा? कंपार्टमेंट परीक्षा का फॉर्म भरना है तो आप स्कूल पे जाओगे, स्कूल वाले अगर नहीं सुनते हैं तो आप क्या करेंगे, तो किससे बोलेंगे, कौन से नंबर पे कॉल करेंगे, कौन से अधिकारी से बात करेंगे, कहाँ मिलेगा अधिकारी, सब बताऊंगा। फेल होने पर पड़ोसी मजे लें तो क्या करना है? आप तो फेल हो गए, पड़ोसी मजे ले रहा है, ताने सुना रहा है आपके माता पिता को, आपको ताने सुना रहे हैं उसके बच्चे, तो आपको क्या करना है ये भी बताऊंगा भाई, बस वीडियो के साथ बने रहना। इसके अलावा इसके अलावा आपके मन में और भी सवाल क्लिक हो रहा है, ठीक है, सारे चीज़ें आपको मैं ए टू जेड बताने वाला हूँ, भागना नहीं है, इस वीडियो के साथ बने रहना है। और यहाँ पर आपने मेरे से पूछा, सबसे ज़्यादा हमारे पास 300 कॉल आए, 300 कॉल में से 250 कॉल वाले यही पूछे, क्या पूछे जानते हो? कि बाबू दो विषय में फेल तो कंपार्टमेंट दे सकते हैं क्या? अगर आप दो विषय में फेल हैं तो कंपार्टमेंट एग्जाम दे सकते हैं क्या? बहुत लोग कहे नहीं सर, एक ही विषय में होता है, फ़ोन पे मेरे से बताया। बहुत सारे स्कूल वाले भी कह रहे हैं कि एक ही विषय में होता है, लेकिन भाई साहब आज ही अमर उजाला वेबसाइट मैंने पढ़ा है, अमर उजाला का न्यूज़ वाला ब्लॉग मैंने पढ़ा है, अमर उजाला के न्यूज़ में मैंने देखा है, पिछले साल भी देखा था, इस साल भी देखा है, नया अपडेट क्या देखा है कि किन लोगों को माना जाएगा कि फेल हैं। देखिए यूपी बोर्ड दसवीं बारहवीं की परीक्षा में दो विषय से ज़्यादा में फेल होने वाले छात्रों को फेल ही माना जाएगा। अगर दो विषय से ज़्यादा विषयों में फेल हैं तो फेल माना जाएगा, दो से ज़्यादा में, ठीक है।
ऐसे छात्रों को दोबारा एक ही कक्षा में पढ़ना होगा। वहीं पर ध्यान से देखिएगा बात, वहीं पर वहीं दो विषय में फेल होने वाले छात्र कंपार्टमेंट एग्जाम दे सकेंगे। जहाँ मैंने अंडरलाइन किया है वहाँ तक आप देखिए, रेड कलर की अंडरलाइन देखिएगा ध्यान से। वहीं पर दो विषय में फेल होने वाले छात्र कंपार्टमेंट एग्जाम दे सकेंगे। ये बात अमर उजाला के न्यूज़पेपर में निकला हुआ है और वहीं से ये मैंने लिया। मैंने यहाँ लिखा सोर्स कहाँ का है, अमर उजाले का। तो दो विषय में जो फेल है, हिंदी को छोड़कर मैथ में, फिजिक्स में, या मैथ फिजिक्स, या फिजिक्स केमिस्ट्री, या मैथ केमिस्ट्री, या बायोलॉजी केमिस्ट्री, या फिजिक्स बायोलॉजी, या किसी अन्य विषय में दो में फेल है तो कंपार्टमेंट दे सकते हैं। जवाब सुन लिया आपने, कंपार्टमेंट की तैयारी कौन कराएगा, मैं कराऊंगा। कैसे होगा, उस तरह नहीं होगा जिस तरह से तुम फेल हो गए। यूट्यूब पे वीडियो देख देख के देख देख के फेल हुए हो ना, तो फिर वीडियो दे दूं या किसी से तुम खरीद लोगे तो फेल हो जाओगे नहीं हो जाओगे, बोलो। फिर से अगर फेल होना तो किसी का कोर्स खरीद के रिकॉर्डिंग वीडियो पढ़िएगा। अगर पास होना है तो मेरे से लाइव, लाइव उस तरह लाइव नहीं कि आप कमेंट करोगे, जिस तरह से व्हाट्सएप पर वीडियो कॉल दोस्तों से बात होती है, हर बात पूछते हो पीछे क्या दिखा रहा, आगे क्या है, शर्ट कैसा पहने हो, तुम्हारी आंख में कुछ हुआ है क्या, फूल गया चेहरा, ऐसा देख देख के पूछते हो ना। तो मैं वैसे ही इसी डिजिटल बोर्ड पे आपको पढ़ाऊंगा, आपसे बात होती रहेगी, माइक आपका चालू रहेगा हरदम, ऐसे पढ़ाऊंगा, ऑफलाइन की तरह से फीलिंग आएगा बेटा। तो उसी का कोर्स लेने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है, पाँच सौ रुपया फीस है, वन टाइम लगेगा, कंप्लीट तैयारी करा दूंगा। आगे आते हैं, आगे आते हैं कंपार्टमेंटल एग्जाम के लिए नोटिफिकेशन रिजल्ट के बाद जारी किया जाएगा। सभी छात्रों को एक विषय में कम से कम तैंतीस प्रतिशत अंक पाने होंगे। वो तो मालूम है आपको भाई, तैंतीस नंबर पाओगे तो पास माने जाओगे, या उससे ऊपर पाओगे तो पास माने जाओगे, ठीक है। तो नोटिफिकेशन भी आने वाला मेरे भाई, सारी जानकारी आपको मिलेगी। और यहाँ पर अगर आप मेरे से मेरे से पढ़ते हो, मेरे से पढ़ते हो, सारी बातें स्पष्ट मैं बता दे रहा हूँ, कुछ भी छिपाऊंगा नहीं, सब कुछ बताऊंगा, एकदम खोल के आपको बता दे रहा हूँ। मेरे पढ़ाने का तरीका, अगर कंपार्टमेंट एग्जाम में मेरे से पढ़ोगे तो तरीका क्या होगा जान लो। वीडियो कॉल पर फेस टू फेस पढ़ाऊंगा। कोई टीचर आज तक आपको फेस टू फेस मुंह से बोलते बतियाते हुए नहीं पढ़ाया होगा, वैसे मैं पढ़ाऊंगा। आपकी कॉपी चेक करूंगा।
कोई ऑनलाइन वाला आपकी कॉपी नहीं चेक किया। जैसे मैंने रोज़ रोज़ पढ़ाऊंगा, अंतिम में एक सवाल दूंगा सबको। ज़्यादा बच्चे नहीं लेता हूँ, दो हज़ार चार हज़ार, सिर्फ पंद्रह बीस बच्चे लेता हूँ, हाँ, ताकि पढ़ा सकूँ, मैनेज कर सकूँ। तो रोज़ आपको आखिरी में एक सवाल दूंगा, हल करोगे तुरंत क्लास के दौरान ही, तुरंत मुझे व्हाट्सअप करोगे, वीडियो कॉल जुड़ा रहेगा, हल सवाल भी हल होगा, मेरे पास आएगा भी, व्हाट्सअप भी साथ में चलेगा, वीडियो कॉलिंग भी चलेगी साथ में, और चेक करूंगा इसी बोर्ड पर और बताऊंगा गलती कहाँ किए हो, और ये भी बताऊंगा कि तुम बोर्ड परीक्षा में फेल इसी वजह से हुए कि ऐसी गलती तुमने अपनी कॉपी में किया होगा। तो एग्जैक्ट वार जहाँ करना है वहीं वार करोगे तो फेल नहीं होगे, ठीक है। जांचने वाले की गलती नहीं, कॉपी लिखने वाले में गलती थी। आपके कॉपी लिखने का तरीका ठीक करूंगा मैं, कॉपी लिखने का तरीका मैं ठीक करूंगा। आलतू फालतू क्लास नहीं, एकदम वीआईपी क्लास मिलेगा आपको। डाउट नाम की चीज़ समाप्त कर दूंगा मैं, डाउट नाम की चीज़ समाप्त कर दूंगा मैं, पूरी गारंटी लेता हूँ। आप यूट्यूब पर वीडियो देखकर फेल हुए हैं, ये बात सत्य है, दिल पे हाथ रख के कहना। यूट्यूबर्स का लाइव क्लास ले लेके कमेंट कर करके ज़िंदगी बर्बाद किए हो ना। मैं ऐसा क्लास पढ़ाता हूँ जिसमें कमेंट नाम का ऑप्शन नहीं होता है, कमेंट नहीं करना है, सीधे बात करना भैया, बात करना। गुरुजी ये लाइन कैसे है, ऐसे बोलोगे तो मैं बताऊंगा गुरुजी चला ऐसे नहीं ऐसे हुआ, ऐसी वीडियो आपको दूंगा, ऐसा क्लास आपको पढ़ाऊंगा। इस बार सीधे वीडियो कॉल पर पढ़िए आप, ठीक है। फ़ोन पर बात नहीं हो पाएगी, आज आपसे फ़ोन पे बात नहीं हो पाएगी। बहुत सारे बच्चे फ़ोन कर रहे हैं, मन और मस्तिष्क और जुबान दोनों दुख रहा है बात करते हैं। तो जो सीरियस है केमिस्ट्री में, फिजिक्स में, मैथ में, मैं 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 तो मैथ पढ़ाऊंगा तो वीडियो कॉलिंग रहेगा वो, क्योंकि मैथ का हर सवाल समझने समझाने वाला होता है, इस नाते वीडियो कॉल रहेगा। बाकी फिजिक्स और केमिस्ट्री का मैं रिकॉर्डेड वीडियो दूंगा, क्योंकि उसमें थ्योरी होता है, याद करने वाली चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो थ्योरी और कुछ न्यूमेरिकल होते हैं तो याद करने वाली चीज़ें रहेंगी, तो रिकॉर्डेड वीडियो रहेगा, कभी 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 वीडियो कॉलिंग हो जाएगा उसका। लेकिन मैथ का गारंटी के साथ पूरा वीडियो कॉलिंग ही रहेगा। जो क्लास में जुड़ेगा उसी से बात होगी, जो हमारे क्लास में जुड़ेगा डिस्क्रिप्शन में लिंक है उसी से बात होगी, और डिस्क्रिप्शन में लिंक है भाई है, ठीक है। तो ये तो रही हमारी बात। और यहाँ पर आखिरी बात, वीडियो की आखिरी नहीं है, वीडियो में बहुत सारी बातें बताऊंगा। शुरू में जो दिखाया उसका जवाब कहाँ दिया हूँ, अभी तो आपको ये बता रहा हूँ मेरे भाई, अभी तो आपको ये बता रहा हूँ कि परीक्षा का डेट का इंतजार करने वाले फेल होते हैं, परीक्षा के डेट का इंतजार करने वाले फेल होते हैं। पास होने के लिए आज ही से पढ़िए मेरे भाई, ये बात सत्य है। अगर तुम पिछले बार की तरह एक साल मौका मिला था पढ़ने के लिए, लेकिन तुमने पढ़ा नहीं, सोचा एग्जाम का डेट आएगा, टाइम टेबल आएगा तब पढ़ूंगा।
इस बार ऐसा मत करो मित्र, दो महीने के अंदर कंपार्टमेंट एग्जाम होगा। दो महीना कोई बहुत बड़ा दिन नहीं होता है, इसमें शादी विवाह भी है, संकट भी है, दुख बीमारी भी है, परेशानी भी है, सब कुछ काट के दो महीना का टाइम तुम्हारे पास बहुत कम है। तो इंतजार मत करना, मेरे से नहीं पढ़ने का मन है तो मत पढ़ना, जिस भी अध्यापक से पढ़ने का मन हो उस अध्यापक का कोर्स लेके या उस अध्यापक के पास जाके पढ़ लेना, उसकी वीडियो कॉलिंग पढ़ लेना। आज ही से पढ़ना शुरू करो, सेल्फ स्टडी कर सकते हो, सेल्फ स्टडी करो, आज से लगो, डेली पाँच घंटा लगो और तुम परीक्षा का अंतिम दिन तक रुकना मत, ठीक है। नहीं तो बेटा यही बात सत्य होगी, परीक्षा के डेट का इंतजार करने वाले फेल होते हैं। तो फेल होना कि पास होना कमेंट में बता देना, बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लेना। अब मैं आपको बताता हूँ पूरी की पूरी बात, ठीक है। अब मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सारी बात बताऊंगा, शुरू से शुरू से दमदार तरीके से दहाड़ के बता रहा हूँ, कोई नहीं आपको इतना क्लियर कट बताने वाला है। एक विषय में फेल हैं तो कंपार्टमेंट एग्जाम दे सकते हैं, यानी आप इसके लिए एलिजिबल हैं। दो विषय में फेल हैं तो भी कंपार्टमेंट एग्जाम दे सकते हैं। अमर उजाला के न्यूज़ ब्लॉग में मैंने पढ़ा, उसका प्रूफ भी दिखाया है। स्कूल वाले आपसे ऐसे बताएंगे, स्कूल वालों के पास भी इस चीज़ की नॉलेज नहीं है। स्कूल में सिर्फ दो लोगों के पास इसकी नॉलेज है, एक प्रिंसिपल, दूसरा जो वहाँ के कंप्यूटर ऑपरेटर होंगे, जो जिला विद्यालय निरीक्षक से संबंधित कार्य करते होंगे, जो ऑनलाइन डाटा फीडिंग करते होंगे। एक कंप्यूटर ऑपरेटर होता है जो स्कूल का हाफ ईयरली एग्जाम का पेपर टाइप करता है, उससे नहीं बात करना है, उनसे बात करना है जो लोग स्कॉलरशिप का फॉर्म भर फॉरवर्ड करते हैं, जो लोग बोर्ड बोर्ड एग्जाम नाइन्थ और टेंथ इलेवेंथ का बोर्ड एग्जाम का रजिस्ट्रेशन भी करते हैं, बोर्ड एग्जाम को फॉर्म भी भरवाते हैं, वो कंप्यूटर ऑपरेटर बता पाएंगे कितने विषय का कंपार्टमेंट होता है, प्रधानाचार्य बता पाएंगे। उसके अलावा उस स्कूल के कोई अध्यापक को सही जानकारी नहीं होती है, ये सही, ये सच है। तो सब अध्यापक से मत पूछना, नहीं तो उल्टा सीधा बता के आपको वापस भेज देंगे घर। तीन विषय में अगर फेल हैं तो आप हमेशा के लिए फेल हैं भाई, आपके लिए कुछ भी नहीं मौका है भाई, माफ़ करना मुझे, मैं आपके लिए कोई भी ऐसी जानकारी नहीं दे पाऊंगा जिससे आपको तसल्ली हो। तो तीन विषय में फेल तो फेल, सभी विषय में फेल तो फेल, भागो भाई भागो, अगले साल पढ़ना। कॉपी दोबारा जांच कैसे होगी? इसके लिए भाई कॉपी दोबारा जांच कराने के लिए स्क्रूटनी या इम्प्रूवमेंट, देखो स्क्रूटनी फॉर्म भरा जाता है।
कॉपी दोबारा जांच के लिए, इसका भी शुल्क लगता है, फ्री नहीं होता है ये, ठीक है। और शुल्क दस बीस पचास नहीं लगता, बढ़िया शुल्क लगता, दो ढाई सौ रुपया एक विषय का। चार विषय का जांच कराओगे हज़ार रुपया लग जाएगा, तीन विषय का पचास साढ़े सात सौ, चार विषय का एक हज़ार, दो विषय का पाँच सौ, एक विषय का लगभग ढाई सौ। और स्क्रूटनी फॉर्म का दूसरा नाम है improvement, I M P R O V E, improvement, ठीक है। यानी आपकी कॉपी में सुधार हो सकता है, स्क्रूटनी का भी वही मतलब है, ठीक है। तो कॉपी दोबारा जिनको जांच करवाना हो स्क्रूटनी फॉर्म भरेंगे। स्क्रूटनी फॉर्म कब आएगा वो भी मैं अपने चैनल पे जानकारी दूंगा। अब बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन दबाए रखो, सारे चैनल अनसब्सक्राइब कर दो, जितने भी पढ़ाने वाले चैनल हैं यूपी बोर्ड, जितने भी आपने सब्सक्राइब किया था सारे अनसब्सक्राइब कर दो, क्योंकि सारे लोगों का नोटिफिकेशन आपको आता था, सारे लोगों की वीडियो देखते थे, कंफ्यूज होते थे, और इसी का नतीजा है कि आज सिर्फ मेरी वीडियो देख रहे हो। तो भाई जो तुम्हारे काम का है उसको सब्सक्राइब, बाकी अनसब्सक्राइब कर दो, ठीक है। बाकी लोग नया बैच पढ़ाएंगे, 2025 का सपना दिखाएंगे, ठीक है गाइज। कहेंगे हाय गाइज, तो हम गाइज फाइज नहीं करते, सीधे मुद्दे की बात करते हैं। केवल हिंदी में फेल तो क्या होगा? सत्यानाश होगा, कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा आपका। आप फेल फेल तो फेल, ठीक है। अब आपके सवाल का जवाब यहाँ पर मैं दे दूं, ध्यान से सम, समझिएगा। कंपार्टमेंट फॉर्म कब आएगा? यूपी बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पर इसकी सूचना आएगी, ज़्यादा दिन नहीं, सप्ताह भर या दस या दस दिन के अंदर आ जाएगी। टोटली दस दिन के अंदर ही कंपार्टमेंट फॉर्म का बटन वहाँ पे दिखाई देगा। कंपार्टमेंट फॉर्म अप्लाई करने के लिए वहाँ पे फॉर्म भी मिल जाएगा, आपको नहीं मिलेगा। जो मेरे से जुड़े रहेंगे, मेरे क्लास खरीदे रहेंगे, मेरे बैच में आए रहेंगे, उनको मैं फॉर्म भी भेज दूंगा, भरने का तरीका बता दूंगा, इसी बोर्ड पर उनको प्राइवेट क्लास में भर के दिखा दूंगा, ठीक है। और स्कूल पे चले जाएंगे, फीस दे देंगे, फार्म दे देंगे, स्कूल वाला मुहर मारेगा, आपका पैसा लेगा, कहेगा जाओ डेट आएगा तो बताया जाएगा। तो जब एग्जाम डेट आएगा तो मैं भी बताऊंगा, स्कूल वाले भी बताएंगे, ठीक है। सारी बात होगी। फीस क्या होगा? लगभग फॉर्म का फीस दो सौ छप्पन रुपये पिछले साल था, पिछले साल का फीस था एक विषय का। तो इस साल भी दो सौ छप्पन रुपये से थोड़ा ज़्यादा मान लो, अगर महंगाई दिन रात बढ़ रही है तो फॉर्म इस कंपार्टमेंट फॉर्म का फीस भी बढ़ जाए, दो सौ छप्पन की जगह दो सौ सत्तर हो जाए, तीन सौ हो जाए, कोई दिक्कत नहीं है। तो एक विषय का दो सौ छप्पन था, तो इसको दो सौ छप्पन को हम लोग क्या मान लेते हैं, तीन सौ मान लेते हैं अपने पास से, तो दो विषय अगर है तो फिर तीन सौ लगेगा, तो मतलब छः सौ रुपये, ठीक है। और हमारा क्लास ज्वाइन करोगे तो डिस्क्रिप्शन में फीस लिंक पे क्लिक करोगे फीस दिख जाएगा। एडमिट कार्ड कहाँ मिलेगा भैया? एडमिट कार्ड आपके विद्यालय से ही आपको मिलेगा और एडमिट कार्ड आपका तभी आएगा जब आप ये फॉर्म भरे रहेंगे, फीस जमा किए रहेंगे और स्कूल वालों के संपर्क में रहना। हर तीन दिन बाद स्कूल जाकर या स्कूल के किसी बाबू को अपना फ़ोन नंबर या उनका फ़ोन नंबर ले दे करके हाथ से हाथ जोड़ के, हाथ गोड़ जोड़ के विनती करके संपर्क में रहिएगा और एडमिट कार्ड की जानकारी लीजिएगा और हम भी बताएंगे जब आएगा सबके लिए। परीक्षा कहाँ होगी, सबसे बड़ा मुद्दा यही है, सबसे ज़्यादा कठिन काम यही है। परीक्षा आपके स्कूल में नहीं होगी, जिस स्कूल में आपने पढ़ा वहाँ परीक्षा आपकी नहीं होगी कंपार्टमेंट वाली। जिस स्कूल में आप इस बार एग्जाम देकर फेल हुए हो उसमें भी नहीं होगी आपकी कंपार्टमेंट परीक्षा, तो कहाँ होगी? जिला विद्यालय निरीक्षक के निगरानी में, जिनको बोलते हैं डी आई ओ एस साहब, हिंदी में बोलते हैं जिला विद्यालय निरीक्षक। तो जिला विद्यालय निरीक्षक साहब के निगरानी में पूरे जिले में एक स्कूल या दो स्कूल या तीन स्कूल एग्जाम सेंटर बनाए जाते हैं। मान लो कंपार्टमेंट एग्जाम देने के लिए पूरे जिले में सिर्फ पाँच सौ बच्चे हुए तो सिर्फ एक सौ स्कूल, एक ही स्कूल में एग्जाम सेंटर रहेगा। दो हज़ार बच्चे हुए तो पाँच सौ गुणे चार करेंगे, यानी चार स्कूल एग्जाम सेंटर बनेगा। तो फेल होने वाले बच्चों की संख्या के ऊपर डिपेंड करता है कि कितने स्कूल सेंटर बनेंगे और उनका जो परीक्षा है वो विद्यालय दो तीन चार विद्यालय चुने जाएंगे जो राजकीय विद्यालय होंगे या सरकारी स्कूल होंगे और जिले के अंदर राजकीय स्कूल के आसपास होंगे, जहां कड़ी से कड़ी व्यवस्था हो सके, आने जाने का साधन मौजूद हो सके। कहने का मतलब गांव ग्रामीण क्षेत्रों में ये, ये एग्जाम नहीं होता है, कंपार्टमेंट एग्जाम ग्रामीण क्षेत्रों में नहीं होता, शहरी क्षेत्र में होता, कहीं ना कहीं वहीं होगा और स्कूल वाले आपको बताएंगे, आपके एडमिट कार्ड पे लिखा रहेगा। पेपर कैसा आएगा? कंपार्टमेंट एग्जाम का जो पेपर है कठिन नहीं आता है। जो एग्जाम आप दे चुके हो, जिसमें फेल हुए हो, इस एग्जाम के पेपर से आपका कंपार्टमेंट पेपर आसान आएगा। कंपार्टमेंट एग्जाम आपका क्या पेपर आपका कैसा आएगा? आसान आएगा। तो आसान का मतलब ये नहीं होता कि आप एक भी दिन पढ़ाई नहीं करोगे अपने आप पास हो जाओगे। मैथ में करिश्मा नहीं होता, दो दूना चार अगर लिखेंगे तभी दिखाई देगा, आंख बंद के रहेंगे तो दिखाई नहीं देगा वो, ठीक है। तो वैसे ही पेपर थोड़ा आसान होता है, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा आसान होता है। कैसा होता है वो मैं पढ़ाऊंगा अपने बैच में, दिखाई देगा, मैं सब समझाऊंगा, सब बताऊंगा, सारी तैयारी कराऊंगा, कोई टेंशन नहीं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। आपके इन सवालों का जवाब भी होना चाहिए। पेपर का लेवल।
पेपर का लेवल क्या होगा, बात हो गई। परीक्षा केंद्र कितना दूर होगा, मान लीजिए ये जिला है, जिले में बीचों बीच आपका ये शहर है, ठीक है। अब आपका गांव यहाँ है मान लो, अब इस गांव से जिला शहर के बीच की दूरी अगर 50 किलोमीटर है तो समझ लो इसी शहर में एग्जाम सेंटर है, 50 किलोमीटर दूर जाना पड़ सकता है। शहर आपके गांव से कितना दूरी है, समझ लो एग्जाम सेंटर उतना दूरी पर होगा। आपका गांव शहर, आपके शहर से, आपके ज़िले वाले शहर से, जिला मुख्यालय से 5 किलोमीटर पे है तो 5 किलोमीटर दूर एग्जाम। अगर आपका गांव जिला मुख्यालय से 10-15 किलोमीटर दूर है तो 10-15 किलोमीटर दूर एग्जाम सेंटर है। तो ये कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। और यहाँ पर स्क्रूटनी फॉर्म क्या होता है, मैंने अभी बताया है कि जिनको अपनी कॉपी रीचेक करवाना है, दोबारा चेक करवाना है, है दोबारा अपना कॉपी चेक कराना है किसी भी विषय का, हम्म, चारों विषय का चेक कराना हो, पांचों विषय का चेक कराना हो, एक विषय का चेक कराना हो, दो विषय का चेक कराना हो, सारे विषय का चेक हो जाएगा। लेकिन भैया शुल्क लगेगा। क्या लगेगा? शुल्क लगेगा। इसका भी शुल्क कम नहीं होता है, ज़बरदस्त शुल्क होता है, इसका भी होता है दो सौ ढाई सौ के आसपास, ठीक है। और एक बात और मैं बताना चाहूँगा, अगर upmsp की ऑफिशियल वेबसाइट पर शुल्क ढाई सौ लिखा है तो स्कूल में जब जाएंगे फॉर्म भरने तो स्कूल में हो सकता है आपको 500 देना पड़े एक विषय का, दो विषय का हो सकता है आपको 1000 देना पड़े। तो ढाई सौ तो सरकारी रेट हो गया, तो जो बाकी का ढाई सौ ज़्यादा आपसे लिया जाएगा तो आपका काम करवाने में स्कूल के स्टाफ को, डिपार्टमेंट को अलग से खर्चा करना पड़ेगा, मेहनत करना पड़ेगा, समय देना पड़ेगा। तो उस खर्चे का, मेहनत का, समय का ढाई सौ लिया जाएगा। जिस तरीके से आप कोई फॉर्म भरते हो जन सेवा केंद्र पे, ठीक है, मान लो फॉर्म शुल्क है सौ रुपया, तो जन सेवा केंद्र वाले से जब अपना फॉर्म भराओगे वो कहीं नहीं जाएगा, अपने दुकान में बैठा रहेगा, तो पचास रुपया आपसे क्या करेगा, एक्स्ट्रा जोड़ के आपसे मांगेगा डेढ़ सौ। सौ रुपया तो सरकार को जाएगा, पचास रुपया अपने जेब में रहेगा अपनी मेहनत का। तो उसी तरीके से आपका इम्प्रूवमेंट फॉर्म स्क्रूटनी हो, कंपार्टमेंट हो, स्कूल वाले अगर दो सौ तीन सौ ज़्यादा लेते हैं तो विरोध करने की वहाँ पर कोई बात नहीं है, वो उतना जायज़ है। हाँ, अगर ढाई सौ की फीस की जगह पे एक हज़ार सीधे मांगे तो वहाँ उचित नहीं है, वहाँ विरोध करना उचित है, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं। आगे बात करता हूँ।
इम्प्रूवमेंट फॉर्म क्यों भरते हैं भैया? रीचेक कराना कॉपी, दोबारा चेक कराना तब भरते हैं। अगले क्लास में एडमिशन कैसे होगा? मान लो कोई एक लड़का एक विषय में फेल है, अगले क्लास में एडमिशन सरकारी संस्थानों में नहीं होगा। कुछ प्राइवेट संस्थान आपका एडमिशन ले सकते हैं, उनसे कह देंगे कि मैंने इम्प्रूवमेंट भरा है, मैंने कंपार्टमेंट भरा है, मेरा एडमिशन ले लीजिए। अगर मैं पास होता हूँ तो पूरी फीस ला के दे दूँगा, जमा कर दूँगा। अगर मैं फेल होता हूँ तो रजिस्ट्रेशन का फीस आप मेरा रख लीजिएगा, बाकी फीस लौटा दीजिएगा वापस। ठीक है, जैसे मान लो किसी स्कूल में पाँच हज़ार लग रहा है तो हज़ार रुपया एक एडवांस पेमेंट करके आप अपना सीट बुक करा लो, बाकी चार हज़ार तब देना जब आपका रिजल्ट अच्छा आ जाए। स्कूल वाले से ऐसे बात करोगे तो वो हो जाएगा, वो भी प्राइवेट संस्थान वाले मानेंगे इस शर्त पर, गवर्नमेंट वाले तो कहेंगे हटो हटो यहाँ से। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। भैया आपके मन में कॉपी दोबारा जांच कैसे होती है? स्क्रूटनी या इम्प्रूवमेंट फॉर्म भर के रीचेक कौन करता है? यह बात बड़े कायदे की है। देखो ज़्यादातर कंडीशन में वही टीचर कॉपी आपकी रीचेक करेगा जिस टीचर ने पहले चेक किया होगा। ठीक है, वही चेक करेगा जिसने पहले चेक किया होगा। अगर वो उपलब्ध नहीं है, इमरजेंसी छुट्टी पर है, शादी में है या वो बीमार है और रीचेक करने का डेट आ गया, तो उस डेट पर अगर वो नहीं पहुंचता है तो उसकी जगह पर कोई दूसरा अध्यापक उसी विषय का नियुक्त करके आपकी कॉपी को रीचेक करवाया जाता है। रीचेक करने पर कोई लड़का मान लो मैथ में रीचेक कराता है, बीस नंबर पाया मैथ में, कॉपी रीचेक कराने पर बीस की जगह पर साठ नहीं पाएगा किसी भी कीमत पर। बीस की जगह पच्चीस पा सकता है, सत्ताईस पा सकता है, बाईस पा सकता है, चौबीस पा सकता है, दो चार पाँच नंबर बढ़ सकता है। हो सकता कि एक भी नंबर ना बढ़े, हो सकता आपने सच में गलत ही लिखा हो, आपको लगे मैं सही लिखा हूँ लेकिन सच में आपने गलती लिख दिया हो। तो अगर गलत लिखा आपने तो रीचेक करने पर नंबर बढ़ेगा नहीं बेटा, दोबारा एक दो नंबर घट भी सकता है। रीचेक करने का मतलब क्या हुआ? बढ़ना भी संभव है और घटना भी संभव है। ठीक है, तो ये चीज़ होता है। वही टीचर करेगा या कोई दूसरा, मैंने बता दिया। स्कूल वाले ना सुने तो कहाँ जाना होगा? अगर कंपार्टमेंट के योग्य हैं आप, कंपार्टमेंट परीक्षा के योग्य हैं, अगर स्कूल वाले कहते हैं नहीं है ये सब नहीं होता है, दोबारा पढ़ना पड़ेगा। प्राइवेट स्कूल में अगर नाम लिखवाए होंगे आप ना, तो सब कहेंगे एक साल पढ़ना पड़ेगा, ये सब नहीं होता, नियम नहीं, सब खत्म हो गया। क्योंकि उनको एक साल की फीस और कमाना आपसे। एक साल पढ़ेंगे तो हो सकता है छः हज़ार, आठ हज़ार, दस हज़ार साल भर में दें, और कंपार्टमेंट पढ़ के निकल जाएंगे तो हज़ार पाँच सौ में निकल जाएंगे आप। तो हर एक बिजनेसमैन सोचता है मुझे अधिक से अधिक लाभ हो। ठीक है, तो आप क्या करेंगे ऐसे में, आप क्या करेंगे?
आप अपने ज़िले का नाम लिखेंगे गूगल में, लिखेंगे मान लो कोई है गाजीपुर का, तो वो गूगल में लिखेगा गाजीपुर, फिर लिखेगा D I O S mobile number, mobile number, ठीक है, मोबाइल नंबर। अगर आप गाजीपुर के हैं तो अंग्रेजी में लिखिएगा Ghazipur, Ghazipur D I O S mobile number लिखेंगे, सर्च करेंगे तो जिला विद्यालय निरीक्षक का मोबाइल नंबर आ जाएगा। फ़ोन करिएगा, बताइएगा अपनी बात, स्कूल का नाम बताइएगा तो उनके ऑफिस से उनको फ़ोन चला जाएगा, तो वे तुरंत भागे भागे आपका काम करा देंगे आपके स्कूल वाले। कोई गोरखपुर का तो Gorakhpur D I O S number, Azamgarh का Azamgarh D I O S number, Agra का है तो Agra D I O S mobile number, Lucknow D I O S mobile number, Prayagraj D I O S mobile number, Sitapur D I O S mobile number. समझ गए? हाँ, हर चीज़ की दवा है बेटा आपके पास। आगे चलिए, फेल होने पर पड़ोसी मजे लो तो क्या करें? अगर आप फेल हो गए, पड़ोसी मजा ले रहा, ताने मार रहा, जीना हराम हो गया दो चार दिन से आपका, तो आप मेरा डमी रिजल्ट निकालना है। गूगल में सर्च करना सरकारी वर्दी, वहाँ जाके डमी रिजल्ट निकालो, उनके माँ बाप को दिखा दो, माँ बाप को दिखा फिर अपने घर आ जाओ, इत्मीनान से रहो, कोई फेल फाल नहीं कहेगा आपको, कहेगा अरे यार ये तो बहुत ज़्यादा नंबर पा गया है। तो डमी रिजल्ट के बारे में मैंने बताया, डमी रिजल्ट निकाल लेना, ठीक है। डमी रिजल्ट इसी तरह के लोगों का जवाब देने के लिए होता है। आगे आगे क्या हाल है, एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप। अमर उजाला की ऑफिशियल वेबसाइट पर यह रीचेक से रिलेटेड, कंपार्टमेंट एग्जाम से रिलेटेड दो विषय में कंपार्टमेंट दे सकते हैं आप। दो विषय में अगर आप फेल हैं, दो विषय में फेल है तो कंपार्टमेंट एग्जाम दे सकते हैं, कंपार्टमेंट दे सकते हैं, ठीक है। बस ज़्यादा जानकारी के लिए आप मेरा क्लास ज्वाइन करिए, मेरे पढ़ाने का तरीका का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में क्लास की लिंक है, फीस पे करिए, मैं कॉल कर लूँगा या आप स्वयं कॉल कर लेंगे, ठीक है ना। वीडियो कॉल मिलेगा, कॉपी चेक करूँगा, लिखने का तरीका बताऊँगा, डाउट नहीं रहेगा। यूट्यूब वाला चक्कर छोड़िए, सीधे आप वीडियो कॉल पे जुड़िए, फ़ोन पे बात नहीं हो पाएगी क्योंकि बहुत सारा फ़ोन आ रहा है। जुड़ेंगे तो हम कॉल कर लेंगे, जो क्लास में जुड़ेगा उसी से बात हो पाएगी। डिस्क्रिप्शन में पेमेंट का लिंक है बेटा, ईमानदारी से जुड़िए, सारी बातें मैंने बताई है, वीडियो पूरा देखिए। बहुत बहुत शुक्रिया।
दोस्त अगर आपके छूट गए हो, इस वीडियो को ना देख पाए हो तो दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए, ठीक है, शेयर कर दीजिए जो फेल है, जो एक दो विषय में फेल है, ठीक है। Thank you.